बीजेपी मैनफेस्टो रिलिस तरवता प्रधानी मोदी माटलाड़तुन नारू लाइवलो चुदा बीशु हो या फिर तमिल नारू में नव वर्ष पुथांडू हो सबको सुपकामनाओं का दौर चल दाहा है आज नवरात्री के छठे दिन हम सभी मा काच्याईनी की पूजा करते हैं और मा काच्याईनी अपने दोनों भुजावों में कमल धारण किये हुए है ये संयोग भी बहुत बड़ा आशिरवाद है इनके सब के साथ सोने में सुहागा आज बाबा साब आमबेड करकी जेनती भी है ऐसे पावन समय में आज भाजपा ने विख्षिद भारत के संकल्प पत्र को देश के सामने रखा है मैं आप सभी को सभी देश स्वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं राजनाजी और उनकी पीरी टीम को भी इस उत्तम मैनिफेस्टों तयार करने के लिए उनका अभिनंदन करता हूँ मैं देश भर्ष में से लाखों लोगों ने भारतिये जनता पार्टी के प्रती अब प्रतीम विश्वास रखते हुए जो सुझाव बेजे इस संकल्प पत्र को बनाने में सक्रिय भागिदारी निभाई इसके लिए भी देश के लाखों ऐसे सक्रिय नागरी अभिनंदन के अथिकारी हैं मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ साथियों पूरे देश को भाजपा के संकल्प पत्र का बहुत इंतजार रहता है और इसका एक बड़ा कारण है दस वर्षों में भाजपा ने अपने संकल्प पत्र के हर बिन्दू को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है भाजपा ने मैनिफेस्टो की सुचिता को फिर स्थापित किया है ये संकल्प पत्र विक्सित भारत के चार मजबुत संब युवा शक्ति नारी शक्ति गरीब किसान इन सभी को ससक्त करता है हमारा फोकस डिगनिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस क्वालिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस निवेज से नोक्री निवेज से नोक्री पर भी है इस संकल्प पत्र में quantity of opportunities और quality of opportunities दोनों पर बहुत जोर दिया गया है एक तरफ हमने कई सारे infrastructure निर्मान से बड़ी संख्या में रोजगार बनाने की बात की है दूसरी तरफ हम start-up और global centers को बढ़ावा देकर high value services पर भी ध्यान देने जा रहे हैं भाजपा के संकल्प पत्र में युवा भारती युवा आकांशाओं का प्रतिबीम भाए है साथ्यो भाजपा सरकार ने पिछले दस वर्ष में पचीस करोड लोगों को गरीबी से बाहर निकाल कर हमने सिद्ध किया है कि हम परणाम लाने के लिए काम करते हैं लेकिन काम बहार रुपता नहीं है जो लोग गरीबी से बहार आएं इनको भी लंबे अर्षे तक संबल की आवशकता है नहीं तो कभी कभी एक छोटी सी कठिनाई भी फिर से उक बार गरीबी में धकेल देती है हम जानते हैं कि अस्पताल में मरीज का आपरिशन बढ़िया हो गया होगा सारे परामेटर तबियत के ठीक होंगे फिर भी डॉक्टर कहते हैं कि जरा घर जाके महिना दो महिना ये ये चीज़े समालना ये उनके स्वात के लिए कहते हैं वैसे ही गरीबी से जो गरीबी बाहर निकल करके आया है उसको भी कुछ समय के लिए बहुत संबल की आवशक्ता होती है ताकि किसी भी कहांड से वो गरीबी में प्लाप्वापिस जाने के लिए मजबूर न हो जाए इसी सोच के साथ भाजपा ने गरीब कल्यान की कई योजनाओं के विस्तार का भी संकल्प किया है मोदी की गारंटी है कि मुप्त राशन की योजना आने वाले पांच साल तक जारी रहेगी हम ये सुनिशित करेंगे कि गरीब के भोजन की थाली पोशण युक्तफ और उसके मन को संतोज देने वाली हो और एफोर्डेबल ही और सस्ती भी हो यानि पेट भी भी अरे मन भी भरे और जेब भी भरा रहे मोदी की गारंटी है कि जन आउसदी केंद्रों पर असी परसंट डिसकाउंट के साथ सस्ती दवाएं मिलती रहेगी इतना ही नहीं इन दवाईयों के जन आउसदी केंद्रों का हम विस्तार भी करेंगे मोदी की गारंटी है कि आउश्मान भारत के तहट पांच लाख रुप्य तक का मुप्त इलाच मिलता रहेगा मोदी की गारंटी के इसी क्रम में भाजपा ने एक बहुत बड़ा निर्णे लिया है इस निर्णे सत्तर वर्ष की आयू से उपर के सभी बुजुर्गों से जुड़ा है आज जो बुजुर्ग हैं उनकी बहुत बड़ी किंता होती हैं कि बिमारी की सिटी में इलाज का खर्च कैसे आएगी और ये मद्यम्बर के परिवार को ज़्यादा होती है अब भाजपा ने संकल्प लिया है कि सत्तर वर्ष की आयू से उपर के हर बुजुर्गों आईश्मान योजना के दाइरे में लाया जाएगा सत्तर साल के उपर के हर बुजुर्ग चाहे वो गरीब हो चाहे मद्यम्बर के हो चाहे उच्च मद्यम्बर के हो ये एक नया दाइरा होगा जिनको पांच लाख रुप्य तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी साथियों भाजपा सरकार ने गरीबों को चार करोड पक्के घर बना कर दिये है अब जो अतिरिक्त जानकारिया राज्य सरकारों से मिल रही है क्योंकि परिवारों के विस्तार होते है एक घर से दो घर बन जाते है और खुद नया घर बनानी की शक्यता संभावना नहीं होती है तो उन परिवारों के भी चिंता करते हुए हम तीन करोड और घर बनाने का संकर्प लेकर के आगे बढ़ेंगे अभी तक हमने सस्ते सिलिंडर घर घर पहुंचाए अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस गर गर पहुंचाने के लिए तेजी से काम करेंगे हमने करोडों गरिप परिवारों को मुप्त बिजली कनेक्शन दिये अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की दिशा में आकाम करेंगे पी-एम सुर्य घर मुप्त बिजली योजना हमने लागू की है एक करोड लोग इस पर रिजिस्शिक करा चुके हब तक भाजपा का संकल्प है कि इस योजना पर और तेजी से काम किया जाएगा गर में बिजली तो मुप्त होगी होगी अतिरिक्त बिजली बेज करके कमाई भी होगी साथ-साथ आज जो उसको स्कूटर, कार के पैट्रोल, डिजल का खर्चा होता है अगर वो इलेक्रिक वहिकल करता है तो उससे उसकी चार्जिंग विवस्ता भी उसको मुप्त में अवेलेबल हो जाएगी यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरब जाएगा साथियों, बीते वर्षों में करोणों लोगों को एंट्रेप्रिनर बनारे का काम मुद्रा योजना ने किया है करोणों के संख्या में इस योजना से जॉब जनरेट हुए है लाखों लोग जॉब क्रियेटर भी मने है इस सफस्ता को देखते हुए अब भाजपा ने और एक संकल्प लिया है अब तक मुद्रा योजना के तहट लोण की सीमा दस लाख रुपिय हुआ करती थी अब भाजपा ने इससे बढ़ा कर बीस लाख रुपिय करने का इरादा किया है और मुझे पक्का विश्वास है कि इंडस्ट्री 4.0 का जो यूग है उसमें जिस प्रकार के इको सिस्टिम की जरूरत है छोटे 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 उद्योगों की जरूरत है ये इंडस्ट्री 4.0 के नेटवर्क को बनाने के बढ़ाने के लिए ये नई ताकत के रुपे काम आएगा इससे शहर हो या गाउं युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैसे मिलेंगे आज जाजी के बार पहली बार रेहडी पट्री ठेले वाले हमारे भाई बेहनों को डिगनीटी मिले ब्याज के चक्कर से मुक्ती मिले इससे इसमें स्वानिती योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निभाई है एक बहुत बड़ा रिवोलूशन आया है लेकिन अब तक ये बड़े शहरों तक सिमित था आज रेहडी पट्री ठेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बैंक में बीना गारंटी दिये मदद मिल रही हैं मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है भाजपां इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी एक तो पचास हजार रुपिय का करती जो लिमिक है उसको बढ़ाया जाएगा और दूसरा इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गाउं देहाद के भी रेड़ी पट्री वालों के लिए खोल दिया जाएगा साथियों जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदि पूजता है और यही सबका साथ सबका विकास का भाव है और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुभिधाय दी है दिव्यांग साथियों को पी-एम आवास योजना में प्रात्विक्ता दी जाएगी उनकी विशेश जरुरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके उसके आर्किटेक्टर में बदल करना पड़ेगा डिजाइन में बदल करना पड़ेगा इसके लिए विशेश रुप से ज्ञान दे करके काम किया जाएगा ट्रांस जेंडर साथियों को भी पहले किसी नहीं पूशा ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपाने ही प्रारंब किया है भाजपा ने ट्रंस जेंडर साथ्यों को भी अब आईश्मान भारत योजना के दाइरे में लाने का निरे नहीं लिया है साथ्यों भारत आज विमेन लेड डेवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है पिछले दस वर्ष नारी गरिमा नारी को नए अवसरों को समर्पित रहे हैं आने वाले पाँच वर्ष नारी शक्ती की नई भागीदारी के होंगे बीते दस वर्ष में दस करोड महिलाएं स्वयम सहायता समू से जुड़ी हैं दस करोड बहनों के सहायता समू हो को अब हम आईटी, सिक्षा, स्वास्थ, रिटेल और टुरिजम जैसी सेवाओं के लिए जैसे होमस्टे वगरे होता है हम उनको ट्रेनिंग देंगे अभी तक एक करोड लगपती दीदिया बन चुकी है अब मोदी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदि बनाने की गारंटी दीए नमो ड्रोन दीदि योजना से गाउ गाउ में बहने ड्रोन पाइलट बनेंगी गाउ की महलाओ से जब मैं मिला तो मुझे कह रही थी हम तो साइकल भी चलाना नहीं जानते थे गाउ में हमें कोई पूस्ता नहीं था आज हमारी पहचान पाइलट की बन गई है हम ड्रोन पाइलोट के नाते पुरे गाउं में एक प्रतिश्चा के असान प्राप्त हुआ है सरकार जो ड्रोन दे रही है उसकी कीमत दी लाखों रुप्यों में है लेकिन मैं रानुबव है हमारी माताएं बेहने उसको भी बहुत बढ़िया तरीके से समालती है टेक्नोलोजी भी सीख रही है और इससे उनका सम्मान भी बढ़ा है आगे भी बढ़ेगा कमाई भी बढ़ेगी इतना ही नहीं एक बहुत बड़ा रिवॉलुशन टेक्नोलोजिक ड्रिवन एक्रिकल्चर को इसके एक धुरा के रुप्य है यह हमारी ड्रोन दिदी प्रस्तापित हो जाएगे वो धुरा भी बनेगे उसी प्रकार से महिला खिलाडियों को खेलों में आगे बढ़ेने के लिए विशेज प्रोग्रेम और विशेज सुविधाय बनाई जाएगी बेहनों बेटियों के बहतर स्वास्थ के अपने मीशन को आगे बढ़ाते हुए अब हम सरवाइकल कैंसर से मुक्ति के लिए अभियान चलाएंगे साथियों हम गाउं की पूरी अर्थ दवस्ता को संपूनता में देखते हैं इसलिए खेती हो पशुपालन हो फिसरीज हो सबको ससक्त कर रहे हैं ये भाजपा ही है जो किसान क्रेडिट कार के दाइरे में हमारे पशुपालत भाई बहनों को हमारे मच्वारे भाई बहनों को जोड़ा है पी-म किसान सम्मा निदिरकाला भी देश के दस करोर किसानों को आगे भी जारी रहेगा सहकारिता से सम्रुद्धी के वीजन पर चलते हुए भाजपा राश्टिय सहकारिता नीती ले करके आएगी और ये बहुत बड़े करांतिकारी दिशा में हम बढ़ने वाले हैं देश भर में देरी सहकारी समित्यों की संख्या भी बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ाई जाएगी कुछ महने पहले ही दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना शुरू हो चुकी है भारत को ग्लोबल नुट्रिशन हब बनाने के लिए हम स्री अन्न सूपरफुड पर बहुत अधिक बल देने वाले हैं इससे स्री अन्ड पैदा करने वाले दो करोड से जादा छोटे किसानों को विशेश लाव होगा हम दलहन और तिलहन में आत्म निर्भरता के लिए किसानों को हर प्रकार की मदद करेंगे भाजपा, सब्जी उत्पादन और स्टोरेज के लिए नए क्लस्टर्स बनाएगी फिसरी सेक्टर के लिए भी नए प्रोडक्शन और प्रोसेशिंग क्लस्टर बनाए जाएंगे हमारे मचली पालक साथियों को सी वीर की खेती और मोती की खेती के लिए भी प्रोटसान दिया जाएगा धर की माँ की रक्षा के लिए प्राकृतिक खेती नेचरल फार्मिंग उस पर बल दिया जाएगा भारत एक बहुत बढ़ा रिवोर्शरी काम शुरू किया है और सपलता मिली है नेनो यूरिया नेनो यूरिया के जादा से जादा इस्तिमाल पर भी जोड दिया जाएगा भाजपा ने किसान समुरुद्धी केंद्रों के विस्तार का भी संकल्प लिया है भाजपा का संकल्प भारत को फूर्ड प्रोसेसिंग हब बनाने का है इससे वेल्यू एडिशन होगा किसान का फाइदा बढ़ेगा रोजगार के नए आवसर भी बढ़ेंगे ये फूर्ड प्रोसेसिंग प्लांट्स रूरल एकोनामी के लिए नए ग्रोथ इंजिन बनेंगे साथियों देश में जन जातिय समाज के योगदान को मान्यता देते हुए हमने जन जातिय गवरल दियस मनाना तैक किया है अगले वर्ष दोहजार पतीस में बगवान बिर्सा मुंदा की एक सो पचास भी जन्मजनती है इसे राष्टिय सर पर मनाये जाएगा जन जातिय गवरो अभ्यान को राष्ट भर में गती दी जाएगी बाजपा जन जातिय विरासत पर अनुसंधान को भी पोत्साहित करेगी डिजिटल जन जातिय स्कला अकडेमिकी भी सापना की जाएगी वन उपज आधारिक स्टार्ट अप्स और स्वयम सहायता समों को भी बढ़ावा दिया जाएगा साथ सो से जादा एक लव्य स्कूलों के निर्माण के लक्ष को भी जल्द से जल्द प्राप्त किया जाएगा साथियों भाजपा विकास भी और विरासत भी उस मंत्र में विस्वास करती है हम पुरी दुनिया में संत तिरुवलुवर कल्चुरल सेंटर्स का निर्माण करेंगे दुनिया की सबसे पुरानी भाषा तमील यह इस देश का गवरव है हमारा गवरव है तमील भाषा की वैश्विक प्रतिष्टा बढ़ाने के लिए भाजपा हर प्रकार के नए उपकरम शुरू करेगी प्रयास करेगी हमारे देश में तुरिजम का जो पोटेंशन है उसे भी अनलोग किया जाना बाकी है भाजपादवारा विश्व प्रवाची ग्लोबल टुरिस्ट को हमारी विरासत से जोड़ा जाएगा और इस विरासत को हम वर्ल हेरिटेज के साथ जोड़ेंगे जैसे नालंदा हो, लोथल हो हौई सला के पवित्र मंदिर समो हो बहुत सल हो जैसे अनेख सलों का विकास किया जाएगा अभी एक ओनलाइन कॉंपटिशन भी चल रहा है जिसमें देश के लोग टुरिजम के डेस्टिनेशन की रैंकिंग कर रहे हैं ये टुरिजम डेस्टिनेशन की रैंकिंग जो हो रही है इसकी आधार पर अच्छे टुरिज़ डेस्टिनेशन का जो पसंद लोग करेंगे उनको सिलेक करके उनके सरवांगिन विकास के लिए डेवलप्मेंट के लिए और विदेशी टुरिस्टों को भी आकरसित करें उस रूप में लाने की दिशा में हमारा काम आगे हमने सोचा हुआ है टुरिजम वो सक्टर है जो सबसे कम निवेश में सबसे जादा रोजगार प्यदा करता है टुरिजम बढ़ता है तो होटल, रेस्टोरंट, होटो रिक्षा वाले, टैक्सी वाले सभी को इससे फायदा होता है भाजपा, इको टुरिजम के नए सेंटर्स भी बनाएगी इससे होमस्टे के जो अवसर बनेंगे उसका लाब हमारे ट्राइबल परिवारों को होगा भाजपा सरकार होमस्टे के लिए महिलाओं को विशेश रुप से आर्थिक मदद देने की योजना बना कर आएगी साथियों 21 सदी के भारती बुनियाद भाजपा तीन तरह के इंफ्रस्टेक्टर से मजबूत करने जा रही है पहला है सोशल इंफ्रस्टर दूसरा है डिजिटल इंफ्रस्टर तीसरा है फिजिकल इंफ्रस्टर social infrastructure के लिए हम नए नए educational institutes खोड़ रहे हैं universities बनवा रहे हैं medical college बनवा रहे हैं आविशमान आरोर के मंदिर गामों में बना रहे हैं इतना ही नहीं हमारे जो business का truck drivers है उनके लिए हम highway के पास उनको sufficient rest मिले accident कम हो इसके लिए बहुत बड़े infrastructure develop करने जा रहे हैं ताकि driver सफर के दर्मयान highway पर जो समय उसको नान के लिए चाहिए अन्यसुविधा के लिए चाहिए rest करना हो तो उसको मिले तो ऐसे बारीक बारीक अनेक शित्रों को ढूंड करके हम social infrastructure पर बलते रहे हैं दूसरा है physical infrastructure इसलिए हम देश भर में highway railway airway waterway उनको आधुनिक बना रहे हैं तीसरा है digital infrastructure और इसलिए हम 5G विस्तार कर रहे हैं 6G पर काम कर रहे हैं और industry 4.0 के लिए digital infrastructure यह उसकी backbone होती है हम industry 4.0 को धान में रखते हुए हमारे digital infrastructure को तयार कर रहे हैं हम सरकार की ज्यादा से ज्यादा सेवाओं को online बना रहे हैं common service centers की संख्या बढ़ा रहे हैं ONDC online जो लोग खरीदी करते हैं उसके लिए platform ONDC और telemedicine का विस्तार कर रहे हैं इन तीनों तरह के infrastructure social, physical और digital इंफ्रा का मजबूती से विस्तार भाजपा की एक प्रमुक एक प्रकार से पुरानी सोच से अलग गती भी तेज होगी scale भी बहुत बढ़ा होगा and scale और speed इतना बढ़ेगा कि उससे scope भी बढ़ जाएगा ये भाजपा की सरवोच्च प्रास्फिक कामस हैं हमारे देश में urbanization को शहरी करण को पहले की सरकारे चनोती माना करती थी भाजपा उसे अवसर के रूपे देखती है हम देश में नएने satellite towns बढ़ाएंगे जो देश के विकास का growth center बढ़ेंगे रोजगार के नए अवसर बढ़ाएंगे देश के aviation sector के विस्तार पर भी भाजपा का जोर है अपी देश ने आपको पता होगा करीब एक हजार से जादा नए विमान का ओर्डर दिया हुआ है बारत ने वो अपने साथ employment की भौत दारी नए संभावना लेकर आएंगे पाइलट airline crew ground shop इस से जुड़ा logistic transportation ऐसे अने एक सेक्टर में नए आउसर create किये होगे इस सेक्टर देश के छोटे शहरों में रहने वाली वाओं के लिए भी dream center बनने जा रहे है साथियों भाजपा देश के कोने कोने में बंदे भारत ट्रेनों का भी विस्तार करेगी देश में बंदे भारत के तीन model चला करेंगे बंदे भारत sleeper बंदे भारत chair chair car और बंदे भारत metro इस तीन प्रकार से हम इसको करेंगे उसी प्रकार से एक बहुत महत्वपूर कदम हम उठाने जा रहे हैं आधुलिष भारत की और विश्तित भारत की दिशा में जाने के लिए आज अमदाबाद मुंबई बुलेट ट्रेन का काम जोरों से चल रहा है और करीब परीब पूर्णता पर पहुंच रहे हैं उसी प्रकार से बुलेट ट्रेन आज जैसे पस्चिम हिस्से में एक बुलेट ट्रेन काम करने जा रही है अब भाज़पा का संकल्प है आने वाले समय में उत्तर भारत में एक बुलेट ट्रेन दक्षिर भारत में एक बुलेट ट्रेन और पूर्वी भारत में एक बुलेट ट्रेन वैसे उत्तर दक्षिर पूरब पस्षिम चारो दिशाओं में एक एक बुलेट ट्रेन के प्रोजेक्ट से हम आधुनित्ता की तरफ जाने को गति देंगे इसके लिए सर्वे का काम भी जल्द शुरू किया जाएगा साथियों भाजपा का संकल्प पत्र है देश को आत्मन दिर्भरता की तरफ ले जाने वाला है डिफेंस सेक्टर हो, एडिबल ओइल हो, एनर्जी इंपोर्ट हो भारत कब तक दूसरे देशों पन दिर्भर रहेगा आज हम एनर्जी को इंपोर्ट करने के लिए लाखों करोड रुपय का फोरेड एक्षेंग खर्ज करते हैं इसलिए भाजपा का बहुत बड़ा फोकस ग्रीन एनर्जी और एनर्जी में आत्मनिर भरता पर है इसलिए पैट्रोल में इथेनॉल की ब्लैंडिंग हो ग्रीन हाइड्रोजन हो रिजिवल एनर्जी हो गोबर्दन हो बायो फियल हो सभी छेत्रों में और अधिक तेजी लाई जाएगी ये हमें आत्मनिर भर बानाने के साथ ही परियावरण की दुरुष्टी से भी देश को सुरक्षा प्रदान करेगा इससे देश में बड़ी संख्या में ग्रीन जॉब्स पैदा होंगे हरी तरोजगार बहुत विस्तार होने वाला है आज हम देख रहे हैं कि देश में इलेक्ट्रीक वहिकल का मार्केट कितनी तेजी से बढ़ रहा है दस साल पैसे दस साल पहले एक साल में सिरफ दो हजार इलेक्ट्रीक वहिकल बिके थे एक साल में दो हजार जबकि पिछले ही साल सत्रां लाग से जादा इलेक्टिक वेहिकल भी के है पूरे देश में चार्डिंग स्टेशन्स हो और जरूरी इंफ्रासेक्टर बनाए जा रहे हैं और यह वेहिकल का इतना बढ़ाव होने वारा है तो मैंने घर में भी जैसे पीम सुर्य घर से जोड़ करके गर में भी चार्डिंग स्टेशन और मुप्त में ट्राविलिंग उद्धिशा में भी हम बढ़ रहे हैं इससे उभरते हुए सेक्टर से भी देश में रोजगार की अनेक नई संभावनाए बनने जा रही है सासियों भाजपा का संकल्प है भारत को दुनिया के हर उभरते हुए सेक्टर स्का ग्लोबल हब बनाने का है वो समय दूर नहीं जब भारत दुनिया का ग्रीन एनर्जी हब होगा फार्मा हब होगा इलेक्टोनिक हब होगा आटो मुबाइल हब होगा सेमी कंड़क्टर हब होगा इनोवेशन हब होगा लीगल इंसॉरंस हब होगा कॉंट्रेक्टिंग कॉमर्चियल हब होगा वो दिन दूर नहीं जब दुनिया के बड़े-बड़े एकोनोमी सेंटर भारत में होगे भारत ग्लोबल केपेबिलिटी सेंटर्स ग्लोबल टेकनोलोजी सेंटर्स ग्लोबल एंजिनेरिंग सेंटर्स का बहुत बड़ा हब बनेगा स्पेस में भी हमें बहुत बड़ी ताकत के रुपे विश्म में बहुत बड़ी ताकत के रुपे उभरेंगे और उसके लिए निस्पिद रोड मैप से हम आगे बढ़ेंगे और ये भारत के यूद के लिए इतनी सारी opportunities लेकर आएगा जिसकी उन्होंने शायर कलपना भी नहीं की होगी जातियों आज विश्व में अनिस्वित्ता के बादल चाये हुई है युद्व की सिती बनी हुई है तनाव पूर्ण है पुरा विश्व संकट के ऐसे समय में इन खेत्रों में रह रहे भारतियों की सुरक्षा ये हमारी प्रात्मित्ता है और जब दुनिया में इतना प्रकार के भाती भाती प्रकार के तनाव चलते हो तुफान चलते हो तब ऐसे समय में भारत में एक मजबूत पून पहमत वाली स्थीर सरकार की आवरसत्ता अनेग गुना बढ़ जाती है ऐसी सरकार जो देश को आर्फिक रुप से भी समृद्ध बढ़ाए और भाजपा इसके लिए संकल्प बद्ध है आज आपने देशा है कि भाजपा का इसंकल्प पत्र भाजपा का इस मरिफस्टो ऐसी ही एक सरकार की गरंटी देता है भारत विश्वबंधु के तौर पर मानुता के कल्याण के लिए मिरन तर प्रयासरत रहेगा साथियों भारतिये जनता पार्टी देश हित बैंक बड़े और कड़े निने लेने से कभी पीछे नहीं हरती हमारे लिए दल से बड़ा देश है नारी शक्ती बंदन अधिनियम अब कानून बन चुका है बीजेपी ने आर्टिकल 370 को हटाया और हम CAA लेकर आए रिफर्म, परफर्म, ट्रांस्फर्म के मत्र पर कलते हुए हम और तेजी से आगे बढ़ेंगे गुड गवर्नन्स, डिजिटल गवर्नन्स और डेटा गवर्नन्स के लिए देश में आवश्यक इंफ्रास्टेक्टर और इकोसिस्टिम तैयार किये जाएंगे हम बन नेशन, बन इलेक्शन के विचार को भी साकार करने का संकल्प लेकर के आगे बढ़ेंगे बीजेपी, युनिफॉर्म सिविल कोड को भी देशित में उतना ही आवश्यक समझती है आपने देखा है, कि पिछले दज साल में ब्रस्ताचार पर भाजपा सरकार ने कितनी बड़ी कड़ी कारवाई किये ब्रस्ताचार गरीब का हक्षिनता है, मद्यंबर का हक्षिनता है राष्टियत सर पर होने वाले, हजानों करोड के घोटाले अब बंद हुए है अब गरीब को उसका हक मिल रहा है, और गरीब को लूटने वाले जेल जा रहे हैं ब्रस्ताचारियों पर ऐसे ही निरंतर सक्त कारवाई होती रहेगी, ये मोधी की गारंटी है साथियों मैंने लाल किले से कहा था, कि यही समय है, सही समय है आने वाले एक हजार वर्सों के लिए भारत के भविश्य को तै करने वाला ये उत्तम से उत्तम अवसर है, उत्तम से उत्तम समय है भाजपा के संकल्प पत्र पर, चार जून के नतीजे के बाद, तुरंट तेजी से काम शुरू हो जाएगा सरकार पहले ही, सो दिन के एक्शन प्लान पर काम करना प्रारम कर दिया है देश के लोगों का एम्बिशन, देश के एक सो चालिस करोर वासियों का अपना एम्बिशन, ये मोदी का मिशन है अभी हमने चंद्रयान की सफलता देखी, अब हम गगन यान का गवरव अनुभाव करेंगे अभी हमने जी ट्वेंटी में धुनिया का भारत में स्वागत देखा, अब हम ओलेम्पिस्ट की मैजबानी के लिए पूरी ताकट लगाने वागे ये नया भारत रखताथ पकड़ चुका है अब इसको रोकना संबह हुआ है इसलिए इस संकल्प पत्र को मोदी की गारंटी के रुप में देश वास्यों के समक्ष आशिरवाद के लिए रख रहा हूँ 144 करोड देश वास्यों के सपनों को हकिकत में बुनने के लिए हम ये संकल्प पत्र लेकर के आए है मैं देश वास्यों से प्रार्षना करता हूँ कि माभारती के कोटी कोटी जनों के कल्यान के लिए विश्चित भारत के सपने को सिद्ध करने के लिए इस संकल्प पत्र को लागू करने के लिए तेज गती से आगे बढ़ाने के लिए हमें आशिरवात दे हमारी शक्ती और बढ़ाए इसी एक प्रार्षना के साथ देश वासियों का अभिनेंदन करते हुए मैं मेरी वाणी को विराम देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद बहुत भी अन्यवाद